क्या बात है जैस्दी तुम तो बहुत अच्छा खेल जाओ अरे गल्ली क्रिकेट तो कोई भी खेलता है असली क्रिकेट तो स्टीडियम में खेला जाता है मैं कहीं भी अच्छा खेलता हूँ अच्छा तो कल से हमारा क्रिकेट क्लब जॉइंग कर लो फिर देखेंगे कि तुम प्राक्टिस करने के भी लायक हो या नहीं अपसे हर खिलाडी को यो-यो फिटनेस ٹेस्ट पास करना ही होगा इस टेस्ट में खिलाडी को 20 मिटर दूर एक कौन से दूसरे कौन तक भागना होता है यह बिल्कुल क्रिकेट पिछ के लंबा य है बराबर होता है जो 20.12 मिटर लंबा होता है या 22 गर्ज लंबा होता है यहाँ बीप के आवाज होते ही खिलाडी को अगले बीप के आवाज होने तक दोड़ना होता है मुड़के उन्हें तीसरी बीप पोजने से पहले वापस पोचना होगा तीन बीप मिलके एक शटल बनता है शटल के बीच सास पकड़ने के लिए 10 सेकंड मिलते है और अगर खिलाडी किसी भी वक बीब बजने से पहले कोन तक पोचने में फेल हुआ तो उसे पहली चेतावनी मिलती है चलो चलो और तेज और तेज तुम पीछे रह गए हो जेजी देखो तीन बार नाकाम होने के बाद आपको फेल कराया दिया जाएगा यार ये रूल तो हमारे गल्ली क्रिकेट से बहुत ही अलग है मुझे तो ये टेंशन आ रहा है कि इतने बड़े ग्राउंड में खेलना कितना मुश्किल और ठका देने वाला काम है अगर कोई खिलाडी अपने वजन और फिटनेस पर ज्यान नहीं दे रहा तो उपरी टीम को नीचे ला सकता है जो टीम के लिए अपनी जी जान देने के लिए तैयर नहीं है मैं नहीं चाहता ऐसे लोग टीम में आए क्यो जेजी हवा निकल गई दादी मैं कल से क्रिकेट खेलने नहीं जाओंगा ये कोई आसान काम नहीं है बेटा अगर कोई काम मुश्किल है तो क्या आप उसे नहीं कुरा करोगे पर दादी वहा कितनी मेहनत करनी होती है ये देखो मैं तुम्हे कुछ दिकाती हू करता हो कर दो करता है क्य lot और हू करन दो चाहिए तून me दोस्ते हू तो आज उसे कोई नहीं पहचानता हूं और पुरे जोश से अपनी क्रिकेट की प्राक्टिस करता हूं जुरे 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 गुष बुष बाद्ट बादिट इंग मैं इंगा टो आड़ आड़ा आड़ दोड़ा आड़ा हरा दो पर फिर जाड़ एड़ा दो प्राड़ एंगा अगाद्ट आड़ा दोड़ा ओड़ा दो है